अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, I hope आप सब ठीक होंगे। आज हम इसकी चैप्टर नंबर सेवन कर रहे थे हम। आज हम इसकी फर्दर एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, सेवन पॉइंट थ्री करेंगे, ठीक है। तो उससे पहले उसका थीम देखते हैं कि सेवन पॉइंट थ्री में हम क्या। स्टूडेंट सबसे पहले आप पेज नंबर वन फिफ्टी एट पे आ जाएं, ठीक है। यहाँ हम ट्रिग्नोमेट्री की कुछ रेशोज़ के बारे में पढ़ेंगे और फिर आगे उसको फर्दर देखेंगे कि क्या होती हैं, ठीक है। सबसे पहले देखें, आपको याद होगा हमने एट क्लास में भी पढ़ा था, हमारे पास मोस्टली तीन ट्रिग्नोमेट्रिक बेसिक होती हैं, साइन थीटा, साइन, कोसाइन और टेंजेंट, ठीक है। और इसको हम पढ़ते ऐसे हैं, साइन थीटा, कॉस थीटा और tan theta, tan, sine, tan और कॉस। अब इसके ऑपोजिट भी होते हैं कि आपने ये बात याद रखनी है कि साइन का ऑपोजिट होता है, साइन का उल्ट होता है, यानी कि साइन का, साइन थीटा को जब हम वन ओवर साइन थीटा कर देते हैं तो वो हमारे पास कोसिकेंट थीटा के इक्वल आ जाता है, ठीक है। साइन का छः क्वांटिटीज़ बनेंगी इस तरह। टेन का आ जाता है, जब हम वन ओवर टेन कर देते हैं तो वो हमारे पास आ जाता है कॉट थीटा, ठीक है। इसी तरह जब कॉस का हम वन ओवर कॉस कर देते हैं तो वो हमारे पास सीकेंट थीटा बन जाता है, ठीक है। ये हमारे पास बेसिकली तीन तरह की क्वांटिटीज़ हैं, ये आप लोगों ने इन, इन तीनों को देख लेना है, ठीक है। वन ओवर साइन, साइन का इन्वर्स कर देंगे तो कोसिकेंट थीटा, टेन का इन्वर्स कर देंगे तो कॉट थीटा, कॉस का इन्वर्स कर देंगे तो सीकेंट थीटा। ये हमारे पास बेसिकली कितनी रेशोज बन गई, one two three four five six. ये सिक्स रेशोज आपको लर्न होनी चाहिए और इनका अपोजिट आपको लर्न होनी चाहिए। अब हम क्वाड्रेंट में आ जाते हैं। क्वाड्रेंट पहले भी क्वाड्रेंट, ये वाला क्वाड्रेंट होता है हमारे पास, फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड क्वाड्रेंट, ये थर्ड क्वाड्रेंट और ये फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। तो आपने वैल्यूज़ याद रखनी है कि ट्रिग्नोमेट्रिक का जो ग्राफ है या ट्रिग्नोमेट्रिक की जो रेशोज़ हैं, यानी कि साइन, कॉस, टेन वगैरह, उसकी वैल्यू इस तरह है कि साइन, कॉस, टेन ये सारे जो है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। अगर ये साइन, कॉस और टेन पॉजिटिव हैं तो इनके जो इन्वर्स हैं cosecant theta, secant theta, cotangent theta, वो सारे भी पॉजिटिव होंगे। सेकंड क्वाड्रेंट के अंदर सिर्फ साइन थीटा पॉजिटिव होता है, बाकी कॉस थीटा और टेन थीटा नेगेटिव होता है। ये देखिए यहाँ साथ में उसने लिखा भी हुआ है, ठीक है। जो पॉजिटिव का मतलब होता है ग्रेटर देन ज़ीरो, ये पॉजिटिव है, ठीक है, और नेगेटिव का मतलब है लेस देन ज़ीरो और ये माइनस में है, ठीक है। तो अब इसमें साइन जो है, साइन का इन्वर्स होता है कोसिकेंट, तो कोसिकेंट भी पॉजिटिव होता है और बाकी आ, बाकी टेंजेंट हो गया, कोटेंजेंट हो गया, वो सारे क्या हो जाते हैं, नेगेटिव हो जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका है टेंजेंट थीटा। टेंजेंट वाले में आपके पास ये वाले में देखिए थर्ड क्वाड्रेंट में आपका टेन जो है वो पॉजिटिव होता है और उसका इन्वर्स कॉस भी पॉजिटिव होगा कॉट भी। लेकिन साइन और कॉस पॉजिटिव नहीं होंगे, वो दोनों नेगेटिव होंगे। यानी कि नेगेटिव और पॉजिटिव होने का मतलब क्या है कि उनका जो आंसर है, उनकी जो वैल्यू है, वो नेगेटिव और पॉजिटिव होगी। ये बेसिकली आपको एम में आता है, ठीक है, वहाँ यूज़ होता है और उसको ही हम उसको वहाँ डिस्टिंग्विश करते हैं। इसके बाद लास्ट है आपका क्वाड्रेंट है फोर जिसमें आपके पास कॉस जो है वो पॉजिटिव होता है सीकेंट भी पॉजिटिव होता है साइन नेगेटिव और टेन भी नेगेटिव होता है, ठीक है स्टूडेंट्स तो ये चीज़ आपने लर्न रखनी है। स्टूडेंट्स इसके बाद स्टूडेंट्स पेज नंबर 159 पे इसकी दो एग्जांपल्स दी हुई हैं, जिसमें आपको एक ट्रिग्नोमेट्री रेशो गिवन है और बाकी वो वैल्यू रेशोज फाइंड करने के लिए कह रहा है। ये दो एग्जांपल्स है, ये आप लोग ने खुद देखनी है। इसके बाद स्टूडेंट एक्सरसाइज पे आ जाएँ। Exercise number 7.3 smart syllabus के अकॉर्डिंग हम करेंगे। फ़र्स्ट पार्ट का क्वेश्चन नंबर टू थ्री और सेकंड पार्ट का क्वेश्चन नंबर वन और टू थर्ड पार्ट का question number three four fourth part का क्वेश्चन नंबर टू फोर और फिफ्थ का नहीं करेंगे, क्वेश्चन नंबर एट करेंगे, नाइन करेंगे, क्वेश्चन नंबर एट और नाइन, ये आपने लोगों ने लर्न करना है, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये आपको पेपर में लॉन्ग आता है, क्या आता है, लॉन्ग है और ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, ये मार्क कर लेना आप सबने। इसके बाद आप लोग ने क्वेश्चन नंबर नाइन ट्वेल्व का फ़र्स्ट पार्ट, फिफ्थ पार्ट और नाइन पार्ट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए स्टूडेंट 7.3 का क्वेश्चन नंबर वन का ग्राफ पे ड्रॉ करना है, प्लॉट करना है। तो ये वाला पार्ट हम अभी नहीं करेंगे, हमारी प्रीवियस एक्सरसाइज का भी एक ग्राफ पे प्लॉटिंग वाला पॉइंट रहता है, ये भी सेम उसी तरह है, आपने सिर्फ डिग्रीज को ड्रॉ करना है बाय यूजिंग कैलकुलेटर और प्रोटेक्टर, तो ये हम बाद में करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर टू कहता है identify the closer quadrant angle between which the following angles are. अगर एंगल गिवन है तो बताएँ इसके करीब करीब क्वाड्रेंट कौन से हैं। सबसे पहला है one fifty six degree, second है थ्री एटीन डिग्री। तो इसको देखते हैं स्टूडेंट, सबसे पहले आपने क्वाड्रेंट बना लेना है डिग्री में, तो ज़ीरो डिग्री से स्टार्ट होता है, यहाँ जाके नाइन्टी डिग्री हो जाता है। आप वो भी देख सकते हैं, हमने डी से भी चेक कर सकते हैं, यहाँ वन एटी डिग्री का होता है, यहाँ टू सेवेंटी डिग्री का होता है और फिर दोबारा थ्री सिक्सटी का हो जाता है। ये आपको प्लेन याद रहनी चाहिए। अब पहला एंगल है वन फिफ्टी सिक्स डिग्री, तो वन फिफ्टी सिक्स देखिए आपका किधर लाई कर रहा है, नाइन्टी और वन एटी के दरमियान में लाई कर रहे हैं ना कहीं, तो आपने नाइन्टी और वन एटी डिग्री के निकाल लेना कि इसका क्वाड्रेंट है नाइन्टी से लेके वन एटी डिग्री के वाला है, ठीक है। इसी तरह इसका क्वेश्चन नंबर टू है जिसमें आपको वो कह रहा है थ्री एटीन डिग्री गिवन है, तो कहते हैं थ्री एटीन डिग्री चेक करो, तो थ्री एटीन डिग्री देखें आपका कहाँ आ रहा है, इधर आ रहा है ना, टू सेवेंटी से ज़्यादा और थ्री सिक्सटी से कम है, तो आपने क्वाड्रेंट लगाना है टू सेवेंटी से लेके थ्री सिक्सटी डिग्री तक, ठीक है स्टूडेंट्स। इसी तरह स्टूडेंट्स इसका क्वेश्चन नंबर थ्री है, find the closer quadrant between the angle, write the answer in radian measure. अब दूसरा ये डिग्री में था, ये रेडियन में है, सेम चीज़ दोनों सेम है, पहले वाला डिग्री में करना था, अब ये वाला रेडियन में करना है। इसका क्वेश्चन नंबर थ्री करना है आपने और क्वेश्चन नंबर फोर करना है। थ्री देखते हैं, माइनस पाई बाय फोर और फोर भी। स्टूडेंट ये देखें, इसका सबसे पहले आप क्वाड्रेंट ड्रा करेंगे तो ये हमारे पास जीरो होता है, नाइन्टी डिग्री को आप डिग्री को रेडियन में चेंज करके देख लेंगे, ये पाई बाय टू आएगा, ये पाई आएगा, ठीक है, और ये थ्री पाई बाय टू भी होता है, माइनस पाई बाय टू भी लिखते हैं इसको, तो माइनस पाई बाय टू भी आप लिख सकते हैं, ठीक है।
तो अब आप देखिए माइनस पाई बाय फोर कहाँ लाई कर रहा है। ये देखिए माइनस पाई बाय फोर हमेशा जो है वो इधर को लाई कर रहा होगा। आप चेक कर लेना माइनस पाई बाय फोर को टू पे डिवाइड करके भी देख सकते हैं, तो वो आपका इधर लाई कर रहा होगा, तो वो कहाँ से लेके ज़ीरो से लेके माइनस पाई बाय टू के दरमियान में। इसी तरह हमने ज़ीरो से लेके माइनस पाई बाय टू लिख दिया। इसी तरह नेक्स्ट वाला आपके पास है minus three by four, three pi by four, तो ये इस तरफ को लाई कर रहा है ना, तो आपने इस तरफ को जाना है, तो ये भी माइनस पाई बाय फोर है। तो जब उल्टा जाते हैं ना ये चक्कर आपका, एक तो आपका इस साइड पे लेने हैं ना, पहला हम जो ले रहे थे वो इस साइड का चक्कर था, अब ये उल्ट जा रहा है हमारे पास, पीछे को जा रहा है ना रिवर्स में, तो हमने क्या लेना है माइनस पाई बाय टू से लेके कहाँ तक जा रहा है, ये माइनस पाई तक जा रहा है। ये वाला एंगल याद रखना है। इसके साथ साथ आपने इसके मेजरमेंट्स देखे जैसे मैंने लिखी है zero pi by two pi minus pi three pi minus pi by two, ये भी आपने लर्न कर लेनी है। स्टूडेंट इसी तरह आपका question number fifth six four दिया हुआ है, जिसमें वो कहता है बताएं थीटा कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है। ये हमें कंडीशन अगर पता होगी कि साइन किस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है, कॉस किस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है, टेन किस क्वाड्रेंट में पॉजिटिव है, तो हम सिंपली ये कंडीशंस भी फाइंड कर सकते हैं, तो क्वाड्रेंट भी बता सकते हैं। ये आपको पेपर में एम सी क्यूज़ आता है, बहुत बार आया हुआ है ये पेपर में एम सी क्यूज़, इसको अच्छे से करना है, ठीक है। समटाइम ये आपको शॉर्ट में भी आ जाता है, लेकिन मोस्टली ये एम सी क्यूज़ ही आता है। तो इसको देखते हैं ये कैसे करेंगे। तो स्टूडेंट इसका आपको क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन में गिवन था कि कॉज लेस देन ज़ीरो है, साइन भी लेस देन ज़ीरो है, यानी कि कॉज भी नेगेटिव है, साइन भी नेगेटिव है। कॉज नेगेटिव और साइन नेगेटिव ये किस क्वाड्रेंट में लाई करता है? कॉज भी नेगेटिव होता है, साइन भी नेगेटिव होता है। ये थर्ड क्वाड्रेंट के अंदर कॉज भी नेगेटिव होता है, साइन भी नेगेटिव होता है, तो इसका आंसर आपका कौन सा क्वाड्रेंट हो जाएगा? थर्ड क्वाड्रेंट। अगला क्या है? कॉज नेगेटिव और टेन भी नेगेटिव, इसका मतलब है साइन पॉजिटिव है। साइन पॉजिटिव कौन से क्वाड्रेंट में होता है? सेकंड में। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? सेकंड। इसी तरह अगर आपको कोई और कंडीशन गिवन होगी तो आप उस तरह इसकी वैल्यू फाइंड कर लेंगे, ठीक है स्टूडेंट। स्टूडेंट इसके साथ हमारा इसका क्वेश्चन नंबर एट और नाइन है, जो कि हम कल कर लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चन है और इसको थोड़ा ब्राइफली हमें थोड़ा लंबा करके इसको डिस्क्राइब करना पड़ेगा। आज का आपको हम टास्क यही है कि आपने ये ऑब्जेक्टिव टाइप अपने क्वेश्चंस करने हैं। इसके साथ साथ ये जो मैंने आपको ये टेबल आपने अच्छी तरह लर्न करना है, इसके ऑपोजिट लर्न करने हैं और ये आपने टेबल को अच्छे से लर्न कर लेना है। इसके साथ साथ ये जो एग्जांपल्स हैं ये आपने देखनी है ताकि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व हो सके, ठीक है। तो इंशाल्लाह कल हम फर्दर इसको कंटिन्यू करेंगे, आ, आ, हमारे टॉपिक को फर्दर देखते हैं। तो अल्लाह हाफिज़।